नमस्कार दोस्तों मैं अचार रविंद्रा ध्यात्म अवर्णिश पर आपका स्वागत करता हूं दोस्तों शुक्रगरह, शुक्रगरह केवल तीन उपाय बताएंगे जो आपके शुक्रगरह को मजबूत करतेगा। शुक्रगरह से होता क्या है? शुक्रगरह आपको जीवन में सारे सुख भोग देते हैं, भौतिक सुखों का दाता है शुक्रगरह, लगजरी लाइप का दाता है शुक्रगरह, अपार धन देने वाला है, आपका आकरसन देने वाला है, आपके जीवन में सारे सुख भोग करन तो क्या-क्या आपके जीवन में घटित होने लगता है, आपका बैभारिक जीवन समाप्त हो जाता है, आपका रिलेशन खराब होने लगता है, आपके पती-पत्नी के बीच में रोमांस खतम हो जाता है, आपके जीवन में संबंद खतम हो जाता है, आप हरा हमेशा अपने चैला समझते हैं। आपका 11So4 में आकर्षन खतम हो जाता है। ये सारे शुक्र देता है। आर्थीक तंगे आपको शुक्र देता है। आपके जीवन में किसी परकार की खूशियां आप जो चाते हैं वह न ही मिल पाता है। यह शुक्र खRाब होनी की कारण। केवल हम शुक्र पूरी भाग्य से जुड़ा हुआ है, आपके जीवन में भाग्य का सपोर्ट नहीं मिल रहा है, इसका मतलब कहीं कहीं शुक्र की इस्तिती खराब है, आपके बर्थ चाट में आपको देखना होगा कि शुक्र की इस्तिती कहा है, अगर ग्यार में घर में अप्ति कतम हो जाएगी, तो ऐसी इस्तिति में सुक्र को कैसे मजबूत करें, इसी पर यह विडियो है, शुक्र को मजबूत करने के लिए सबसे पहले आपको है, कि आपके जीवन में बेवस्थित जीवन जीना पड़ेगा, अनुसासित जीवन जीना पड़ेगा, सरसफाई स रहना होगा आपको और हमीसा जो है सो आइरन किया हुवा कप्रा पानना होगा सफेद कप्रा पानना होगा और इसके साथ अब कुछ कर सकते हैं यह एक चांधिका छला आपको शुक्र जो अंगुठे में आपको पहनना है अगर कोई भी लरका है तो उसको डाइने हाथ के तो ये निश्चित रूप से है कि हम जो चांदी का छला पांते हैं इसमें काफी रातो रात आपके जिवन में तरक्की का द्वार खुलता है यह चुकी चंद्र जो है उसका धातु जो है चांदी है और जब हम चांदी को धारन करते हैं शुक्र के परवत पर शुक्र के अस्थान पर तो आपका चंद्र भी मजबूत होने लगता है अठात चंद्र जो है शुक्र को सही करता है तो ऐसी इस्तिति में हम इसको धारन कर सक पहती यह तो एक उपा है अब धारन करने की विधी आपको बता रहे हैं कि उनको जो है सो मंत्रों उपचार के द्वारा इसलानी त्यादी करवा करके आप मांसिक पूजन करके कि है शुक्र को शही करने के लिए मजबूत करने के लिए शुक्र में ताकत लाने के लिए हम इस को धारन कर रहे हैं और आप शुक्रवार के दिन इसको धारन करें तो अपार सफलता आपको जीवन में मिलेगा उसके बाद है कि शुक्र को और कैसे मजबूत कर सकते हैं अपने पास पर्स में हर हमेशा 6 अंक लिख करके रखें या आप जो है सो चोविस अंक लिख करके रखें यहां आपको काफी लाब देगा जहां आप अगर आफिस में बैठते हैं जहां आपका बैपशा है जिस जगह पर आप बैठते हैं उसके पीछे चोविस अंक लिख करके आप जो है सो रखें काफी लाब मिलेगा जो टेबल है जिस पर आपक वर्क होता है, वहाँ 24 अंक लिख करके रिखें, काफी अच्छा लाब मिलेगा, 6 अंक लिख करके देखें, काफी अच्छा लाब मिलेगा, उसके साथ आता है कि जब भी घर से आप निकलने लगें, तो दही और सक्कर को खा करके निकलें, तो सुक्र आपका मजबूत होगा ही होगा सारे काम आपके बनने लगेंगे और क्या कर सकते हैं इत्र को ले करके आप सुक्र परवत पर हर हमेशा घर से जब निकलने लगें या प्रते के दिन में भी आप इत्र का जो है यहां लगा करके इसको थोरा सा अस्पंदन कर दें तो शुक्र आपको मजबूत हो जाएगा तो यह सारे चीज है और जो बैभारी की जीवन में आपको अपनाना है वह देखिए कभी भी घर के इस्तरी या छोटे इस्तरी बच्चे को जो लरकियां हैं इसका अपमान आप नहीं करें जितना अधिक उन्हें मान सम्मान देंगे शुक्र आपको मजबूत हो जाएगा और शुक्र जब मजबूत होगा तो आपके जीवन में सारे शुक भोग मिलने लगे हैं आपके जीवन में धन ही धन होगा आपके जीवन में बड़ी बरी गारियां बंगले सारे चीज़ आपके पास होगे तो इस तरह से हम शुक्र को मजबूत करके अपने जीवन में चार चांग लगा सकते हैं धन्यवाद फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नमश्कार